और अब जो हम बात करने वाले हैं कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का टेबल कैसे टर्न अराउंड हो गया है श्रीलंका की इस जीत के बाद, क्योंकि कोबरा ने वैसे बातों बातों बोल दिया इंडिया वर्सेस श्रीलंका फाइनल, क्या पॉसिबल है? सारे सिनेरियोज हमने बनाए हुए हैं कि श्रीलंका कैसे पहुंच सकता है WTC FINAL में। बाकी दो टीम और कंटेंशन में इंडिया के लिए हमने आपको बताया कि आठ में से पांच मैच सेफर साइड पे जाने के लिए कि आपको फिर कोई दिक्कत नहीं होगा, आपको कहीं और डिपेंडेंट नहीं होने की जरूरत है, आप क्वालिफाई कर जाओगे। श्रीलंका कैसे कर सकता है क्वालिफाई, South Africa के भी चांसेस है, AUSTRALIA के भी चांसेस है, सब आपको बताएंगे। सबसे पहले टेबल देख, देख, देख लेते हैं। वहां पे WTC का टेबल किस तरीके से बदला है श्रीलंका के जीतने के बाद। अब श्रीलंका जो है वो राइज करके आ गई है तीसरे नंबर पे, इंडिया और AUSTRALIA के ठीक नीचे।
हम्म।
नौ मुकाबलों में साठ पॉइंट बनाए हैं, पांच मैच जीते हैं, चार मैच ये हारे हैं। 55.56 का विनिंग परसेंटेज है फिलहाल। AUSTRALIA इसके बाद 62 का विनिंग परसेंटेज है और इंडिया जो है अभी 71.67। लेकिन हमने आपको कल बताया था कि ये टेस्ट मैच ड्रॉ होते ही इंडिया की विनिंग परसेंटेज 68 पॉइंट समथिंग पे आ जाएगी, लेकिन इंडिया जो है नंबर वन पे ही रहेगा, तो हमें घबराने की जरूरत नहीं है।
सिक्सटी एट हो जाएगी, बट फिर भी नंबर वन ही रहेंगे।
एक इक्वेशन आ रहा था कि अगले आठ में से पांच मैच जीतने हैं for India to qualify in WTC final. अब बात कर लेते हैं श्रीलंका के इक्वेशन की। इंटरेस्टिंग है काफी ज्यादा, क्योंकि ये इनके जो फिक्सचर हैं और जो लड़ाई चल रही है आपस में ही खेलना है, South Africa और AUSTRALIA.
हम्म
श्रीलंका का qualification scenarios बहुत ही सिंपल है, गणित है। South Africa अगर ये जाएं तो ये हारे नहीं, मतलब एक टेस्ट मैच जीते, हाँ दो टेस्ट मैच है, एक टेस्ट मैच ये जीते और एक टेस्ट मैच को किसी तरीके से ड्रॉ करा ले।
हम्म दो ही टेस्ट मैच है ना वहां पर। हम्म
और जब AUSTRALIA घर पे आए तो जो, हाँ, जो न्यूजीलैंड का हाल किया है वैसी तो नहीं होगी, लेकिन हाँ कोशिश करें कि AUSTRALIA को हराएं।
मतलब मैच ना हारे। हम्म
हालांकि बड़ा मुश्किल है यार South Africa को South Africa में जाके रौंदना, हराना, और फिर AUSTRALIA को अपने घर पे। हालांकि AUSTRALIA को फिर भी कंपैरेटिवली मैं कहता हूं कि अपने घर पे पकड़ सकते हैं।
अपने घर पे फिर भी पकड़ सकते हैं।
अगर ये ऐसा करने में कामयाब रहेगी श्रीलंका की टीम तो इनकी विनिंग परसेंटेज हो जाएगी 64.10 और ये क्वालिफाई कर जाएंगे उस केस में।
और एक बात बताऊं, सनत जयसूर्या ने वर्ल्ड कप भी AUSTRALIA से जीता था,
हाँ 96 में।
तो वो पकड़ भी सकते हैं AUSTRALIA को।
लेकिन फिर पहले South Africa है ना, AUSTRALIA आएगी
नहीं, South Africa है ठीक है, आ, लेकिन आ, AUSTRALIA इंडिया से भी हार के आ रहा होगा ना,
वो तो तब होगा ना जब पहले, जब पहले South Africa, हाँ AUSTRALIA इंडिया से 3-2, क्योंकि हमें भी तो जीतना है यार, हमें भी पहुंचना है WTC FINAL।
AUSTRALIA इंडिया से भी हार के आ रहा होगा। अब ये कैसे, तो वो तो ये ये आप कैसे बोल रहे हैं पांडे जी कि AUSTRALIA जो है जब इनके पास आएगा तो वो ऑलरेडी इतने डिमोटिवेट हो चुके होंगे कि लगातार पांचवी डब्ल्यू बीजीटी हार रहे होंगे वो।
और कहीं श्रीलंका South Africa में जीत के आ रहा हो, जो हम बता रहे हैं 1-0,
श्रीलंका South Africa में चलो अगर जीत भी गया, आ, जीत, हाँ जीता हुआ है, जीता हुआ है, मुझे पता है South Africa में बड़ा कमाल का टेस्ट मैच था, मुझे याद है वो।
इन्होंने जीता हुआ है बाय the way, बता दूं आपको South Africa में टेस्ट मैच। हाँ
आ, इन्होंने आ, South Africa को हरा दिया। यार देखो अभी जैसी ये टीम खेल रही है, इंग्लैंड में इंग्लैंड को हरा दिया था, इंग्लैंड में इंग्लैंड को हरा दिया था ना, और डोमिनेट करके हराया था।
हाँ बिल्कुल हरा दिया। हम्म
तो कभी-कभी आपको दिशा चाहिए होती है, और अगर आप सही दिशा में होते हो तो पांडे जी आपकी दशा बदल जाती है, समझ रहे हैं? तो I think Sri Lankan cricket is in right Disha, in right direction, और उनकी वहां से आप देखिए दशा कैसे बदलती है।
right Disha, okay, बदल रही है।
और अगर South Africa में इन्होंने हराया, और हम तो हरा ही रहे हैं AUSTRALIA को, जो मुझे, जिसके ऊपर मुझे बिल्कुल भी डाउट नहीं है, टफ सीरीज होगी बट आप जीत लोगे, निकाल लोगे। और, अ, AUSTRALIA फिर हार के आ रहा होगा और ये घर में पकड़ सकते हैं।
चलिए आप इतने आप AUSTRALIA बता रहे हैं तो AUSTRALIA का भी थोड़ा सा उनके लिए भी देख लेते हैं।
AUSTRALIA का तो पता है यार, उनका इंटरेस्टिंग,
नहीं, उनका भी इंटरेस्टिंग है, इतना इतना आसान नहीं है AUSTRALIA का। अगर QUALIFICATION SCENARIO क्योंकि हमने भेजा हुआ है, ये देखिए जी, बीजीटी ये खेलेंगे, ठीक है, घर पे खेलेंगे, इनको जीतना पड़ेगा तीन दो, जो हम टेबल ये जीत सकते हैं तीन दो, नो डाउट अबाउट it.
यहां से उन्होंने अब खेलनी है बीजीटी। हाँ, हम्म,
फिर श्रीलंका को जाके दो जीरो हराना पड़ेगा। अब पता है इसमें प्रॉब्लम क्या है, अगर ये INDIA से हार गए बीजीटी,
हम्म,
इनको किसी भी हाल में श्रीलंका को तो हराना ही पड़ेगा, चाहे ये सीरीज जीते चाहे ये सीरीज हारे।
हराना ही पड़ेगा। हम्म,
अगर ये सीरीज तीन दो के अंतर से भी जीतेंगे तो भी इनको श्रीलंका को दो जीरो हराना पड़ेगा, तब जाके इनकी विनिंग परसेंटेज होगी sixty five point seven eight.
हम्म,
और बाय the way ये होने के बाद भी AUSTRALIA सेफ नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि आप नीचे मैंने नोट में लिखा हुआ है कि उनको एक्सपेक्ट करके चलना पड़ेगा कि South Africa जो है अपना कोई एक मैच हारे, उनके छह मैचेस रहते हैं बांग्लादेश के साथ, श्रीलंका के साथ और पाकिस्तान के साथ।
हम्म, South Africa एक मैच हारे। हम्म, हम्म,
अब पाकिस्तान कैसा खेल रही है आपको पता है, Pakistan in South Africa result expected है, आप समझ सकते हैं, दो मैच वहां पे है। श्रीलंका, हालांकि हमने अभी आप डिस्कस किया श्रीलंका के पास चांस है, तो हो सकता है कि वहां पे South Africa हार जाए, लेकिन बांग्लादेश, श्रीलंका और फिर पाकिस्तान, अगर टीमों के मामले में, टीमों के मामले में आप देखेंगे तो South Africa के पास बहुत अच्छा चांस है कि सारे मैच जीतकर वो सीधे क्वालिफाई कर जाएं, उनको कुछ नहीं देखना पड़ेगा कहीं पे।
हम्म।
इसमें
South Africa ने खेलना ही किससे है? पाकिस्तान से और श्रीलंका से,
हाँ, साउथ अफ्रीका, पाकिस्तान, श्रीलंका और बांग्लादेश, बांग्लादेश से बांग्लादेश में खेलना है।
बांग्लादेश।
ये तो रही, ये, ये तो रही AUSTRALIA के क्वालि, ये तो रही AUSTRALIA की QUALIFICATION SCENARIOS।
भाई मुझे ल-, मुझे लग रहा है कि South Africa तो पहुंच रहा है।
अब आ जाइए South Africa के QUALIFICATION SCENARIOS पे, क्योंकि यही तीन टीम रेस में है और एक INDIA।
हम्म,
INDIA का हमने आपको बता दिया आठ में से पांच, कोई देखने की जरूरत नहीं है किसकी विनिंग परसेंटेज कितनी है, कौन सी टीम कहां जीत रही है, INDIA थ्रू हो जाएगा।
हम्म,
अब इसके बाद South Africa के QUALIFICATION SCENARIOS पे आ जाइए। अब South Africa घर पे पाकिस्तान, एक्सपेक्टेड रिजल्ट टू जीरो मुझे लग रहा है कि होना चाहिए। श्रीलंका को अगर ये एक जीरो हराते हैं, सपोज एक मैच जीत गए और एक मैच ड्रॉ करा लिया, तो भी इनके चांसेस हैं।
ड्रॉ करा लिया। हम्म,
फिर ये वहां पे अगर बांग्लादेश दो जीरो जो है बांग्लादेश को ये हराते हैं वहां पे, तो इनकी विनिंग परसेंटेज हो जाएगी सिक्सटी थ्री पॉइंट एट एट।
हम्म,
इसमें ऊपर एक चीज मैंने मेंशन किया है, अगर आप ध्यान से देखिए, if INDIA win three two BGT या फिर Sri Lanka win two zero versus AUSTRALIA, अगर ये केस सिनेरियो हुआ कि अगर INDIA ने बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी हरा दी AUSTRALIA को और उसके बाद या फिर श्रीलंका दो ज़ीरो जीतता है AUSTRALIA से, तो SOUTH AFRICA को बस ये SCENARIOS कंप्लीट करने पड़ेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म।
पाकिस्तान को दो ज़ीरो हराए, श्रीलंका को एक ज़ीरो हराए और बांग्लादेश में जाके दो ज़ीरो क्लीन स्वीप करे। SOUTH AFRICA की विनिंग परसेंटेज उस केस में श्रीलंका से ऊपर होगी और AUSTRALIA से भी ऊपर होगी, तो फिर वहां SOUTH AFRICA भी क्वालिफाई कर जाएगा।
ठीक है। ओके।
ये है पूरा गणित जो मैंने समझाया तीन टीमों के बारे में।
बिल्कुल।
एक एक कंडीशन है, AUSTRALIA ने बीजीटी हारना है INDIA से तीन दो।
हम्म।
क्या तीन दो INDIA बीजीटी जीत रही है?
बिल्कुल जीत रही है।
अगर INDIA तीन दो बीजीटी जीत रही है तो SOUTH AFRICA ऐसे करके क्वालिफाई हो जाएगी,
आप मुझे एक बात बताइए, INDIA अगर तीन दो से बीजी,
क्योंकि श्रीलंका के लिए मुश्किल है AUSTRALIA को दो जीरो मारना, वहां पे बड़ा मुश्किल है यार AUSTRALIA.
देखो मुश्किल काम ही होते हैं अगर आपको इतिहास रचना होता है तो इतिहास हल्के कामों से नहीं रचा जाता है, ठीक है।
नहीं वो तो बात सही है, पंद्रह साल बाद अगर न्यूजीलैंड को हरा सकते हैं तो AUSTRALIA को भी पकड़ा जा सकता है।
हाँ तो और मुश्किल ही होता है आ, असल काम जो होता है पांडे जी।
हम्म,
लेकिन अगर आप ये देखें तिरसठ परसेंट, और ये इनके हाथ में ना, श्रीलंका के हाथ में ना, श्रीलंका के नहीं, INDIA अगर हराएगा देखो AUSTRALIA को तो डेफिनेटली फिर इनके चांसेस सबसे ज़्यादा हो जाएंगे SOUTH AFRICA के, क्योंकि इनकी जो सीरीज़ हैं ये श्रीलंका, पाकिस्तान और बांग्लादेश सारी एशियन टीमों से ही हैं, और लास्ट में आकर बांग्लादेश के ऊपर डिपेंड करेगा।
श्रीलंका या फिर INDIA, हाँ तीन दो। हम्म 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 बांग्लादेश, हाँ
बांग्लादेश ने इनको हरा दिया, हाँ चलो बांग्ला पहले बांग्लादेश से खेलेंगे, ठीक है।
नहीं नहीं बांग्लादेश से पहले खेलेंगे, मैं आपको बता रहा हूँ फिक्सचर्स ऐसे पहले बांग्लादेश से खेलेंगे अभी दो मैच।
अभी तो मुझे नहीं लगता बांग्लादेश अभी हरा पाएगी इनको, बट ये सबसे ज्यादा इनके जो है वो चांसेस हैं।
हम्म,
अब अब अगर जो आप बात कर रहे हैं ना कि मुझे नहीं लगता कि AUSTRALIA को ये दो जीरो से पकड़ लेंगे, नहीं लगता ना आपको श्रीलंका, चलो मुश्किल है।
तो सारे जीत सकते हैं श्रीलंका, हाँ बड़ा मुश्किल लग रहा है
SOUTH AFRICA में जाकर दो जीरो क्या कर सकती है श्रीलंका?
भाई, अगर ऐसा कर दिया फिर तो अलग ही सिनेरियो मच जाएगा। अगर वो दो zero SOUTH AFRICA में जीत गए तो AUSTRALIA को भी हरा देंगे, मैं बता रहा हूँ,
SOUTH AFRICA, मैं वही तो कह रहा हूं, मैं SOUTH AFRICA, अगर SOUTH AFRICA में ये एक जीरो करके आए श्रीलंकन्स, सीरीज जीत कर आए, मतलब एक जीता और एक ड्रॉ किया, सीरीज अगर जीत कर आए तो मैं लिख के दे रहा हूं, कह रहा हूं आपको दावे के साथ, और अगर उधर INDIA ने इनको बीजीटी हरा दी ऑस्ट्रेलियंस को, मैं लिख के दावे के साथ कह रहा हूं आपको कि श्रीलंका जो है इनको घर में पकड़ देगा, AUSTRALIA घर में पकड़ देगा दावे के साथ।
क्योंकि वो पहले हाँ हाँ एक जीता और एक ड्रॉ किया, हाँ AUSTRALIA को भाई तो फिर चांसेस, फिर प्रोबेबिलिटी आपसे मैं पूछता हूँ, INDIA versus SOUTH AFRICA WTC final, इन तीनों में सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी किस चीज की आपको लग रही है?
फिर
INDIA AUSTRALIA, INDIA SOUTH AFRICA या फिर INDIA श्रीलंका?
अभी अगर रियलिस्टिकली मैं बात करूं ना, लेट्स बी ऑनेस्ट, ज़्यादा पॉसिबिलिटी जो है वो मुझे लग रही है INDIA वर्सेस SOUTH AFRICA की, मुझे जो लग रही है।
उसके लिए बीजीटी जीतना होगा INDIA को।
जीत जाओगे आप।
AUSTRALIA अगर बीजीटी ले गई चार एक से, तीन दो का स्कोर लाइन रहा, फिर चलो एक केस बन जाएगा कि श्रीलंका का है वहां पे सिनेरियो, उनको देखना पड़ेगा, दो मैच जीतेंगे, लेकिन फिर भी SOUTH AFRICA के पास चांस रहेगा।
AUSTRALIA को यार बीजीटी चार एक से जीतना पड़ेगा, तीन दो से वो जीतेंगे और फिर एक्सपेक्ट करेंगे कि श्रीलंका में दो जीरो जीत गए, कुछ नहीं होगा, वो sixty two sixty three percentage पे रुक जाएंगे। और फिर SOUTH AFRICA के पास चांस है जो मैंने आपको बताया। तो
बीजीटी मुझे नहीं लग रहा वो जीत रहे हैं यार।
पता है AUSTRALIA को नुकसान क्या दे रहा है? अभी आप देखिए बारह मैचेस प्ले किया इन्होंने, ठीक है, ये नब्बे पॉइंट्स जो आप देख रहे हो ना, इनके कायदे से होने चाहिए थे सौ, लेकिन क्योंकि इतने ज्यादा डिडक्ट हो गए पॉइंट्स इनके।
हम्म। अरे परसेंटेज मैटर करती है यार, पॉइंट भी छोड़िए।
अरे तो पॉइंट्स के बेसिस पे तो परसेंटेज बनता है आपका, आप सौ पॉइंट बना सकते थे, आपके दस पेनल्टी के पॉइंट कट गए, ये नब्बे पे आ गए, परसेंटेज गिर गया।
हाँ जो भी है, जो भी है आपका, लेकिन मुझे लगता है कि बीजीटी आप फिर से निकाल लोगे।
तो फिर तो उस केस में INDIA SOUTH AFRICA चांस बढ़ जाएगा, क्योंकि वो अपने घर पे चार मैच खेल रहे हैं।
हम्म। और अगर श्रीलंका, श्रीलंका ने पकड़ लिया INDIA, श्रीलंका चांस भी बन सकता है।
और अगर श्रीलंका ने कोई कहीं अगर श्रीलंका ने SOUTH AFRICA को हरा दिया, वैसा जो आप बता रहे हैं, जो कि हालांकि मुझे पर्सनली बहुत मुश्किल लग रहा है, लेकिन अगर वैसा कुछ कर दिया उन्होंने जो कि मिरेकल होगा फिर श्रीलंकन CRICKET के लिए, इससे बड़ा कोई इतिहास नहीं बनेगा। हालांकि आपको पता है लास्ट साइकिल में आखिरी मैच तक कंटेंशन में थे ये, न्यूजीलैंड वर्सेस श्रीलंका जो मैच चल रहा था। ये QUALIFICATION SCENARIO इनका आसान नहीं है, क्योंकि SOUTH AFRICA और AUSTRALIA को हराना है, वन जीरो उनको उनके घर पे जाके हराना, एक मैच ड्रॉ करके जीतना और फिर AUSTRALIA को अपने घर पे पीटना, तो ये आसान नहीं है। लेकिन आसान चीजों से ही आप मुश्किल काम से इतिहास बनाते हो।
नहीं, लेकिन ये मुश्किल काम ही कर रहे हैं अभी भी, अभी भी तो आप देख लें ना, मुश्किल काम ही कर रहे हैं ना।
हम्म, ये भी है। और AUSTRALIA का भी QUALIFICATION SCENARIO ऐसा है, फंसा हुआ है थोड़ा अभी, क्योंकि INDIA तीन दो अगर ये जीतेंगे तो श्रीलंका को हराने का दबाव उनके घर में दो जीरो, क्योंकि अगर एक मैच भी ड्रॉ किया तो परसेंटेज नीचे आ जाएगी। तो ये मामला जो है इतना आसान नहीं रहने वाला है। और INDIA को भी ये मेक श्योर करना पड़ेगा, जो हम बात कर रहे हैं ना कानपुर टेस्ट मैच, ये ड्रॉ होना, ड्रॉ हो जाएगा तो इतना मुश्किल, मतलब चीज़ें बहुत आसान होगी। नहीं भाई, आसान नहीं होगी। ये आपको अगर किसी टीम पे डिपेंडेंट नहीं रहना है तो AUSTRALIA में फिर दो मैच जीतने का एक प्रेशर होगा आपके ऊपर कि AUSTRALIA में जाके सीरीज तो, यहाँ हम तो बात कर रहे हैं सीरीज जीतने की, लेकिन जस्ट इन केस अगर नहीं हो पाता तो कम से कम दो मैच निकालने पड़ेंगे।
यार अब अभी से इतना नेगेटिव क्यों, मतलब
अरे मतलब मैं एक देखो, हर चीज लेकर चलनी चाहिए, पॉजिटिव साइड नेगेटिव साइड। अगर हम बाकी टीमों की बात कर रहे हैं कि वो यहाँ जीत सकते हैं या SOUTH AFRICA का चांस बन सकता है, तो INDIA को भी अब मेक श्योर करना पड़ेगा कि आप सेफर साइड पे आ जाओ।
हम्म।
ये नहीं कि हमें देखना पड़ रहा है कि लास्ट में कि जी SOUTH AFRICA क्या कर रहा है उधर, AUSTRALIA का क्या चल रहा है श्रीलंका में।
तो कौन देखेगा ये, हम तो नहीं देख रहे।
ये तब होगा जब आप बीजीटी दो जीत जाओ, दो मैच, और न्यूजीलैंड से तीन मैच जीत जाओ, फिर आप आराम से बैठो, फाइनल में आपका QUALIFICATION पक्का।
हाँ जीत जाओगे, जीत जाओगे आप, आप आराम से जीत जाओगे, टेंशन क्यों ले रहे हो
बड़ा ही इंटरेस्टिंग सिनेरियो था ये।
आप? आप AUSTRALIA को हरा दोगे वहां पर बीजीटी में, टेंशन आप मतलब इतना ज्यादा हैरानगी और परेशानगी क्यों है आपको?
हम्म
आप चाह रहे हैं AUSTRALIA जीत जाए?
नहीं, मैं नहीं चाह रहा भाई, मैं तो चाहता हूं कि कायदे से बताऊं पर्सनली, अगर आप मेरे से मेरी ख्वाहिश पूछो, मैं चाहूंगा कि दो एशियन सब कॉन्टिनेंट की टीम WTC FINAL खेले।
अब वाह यार,
बिल्कुल, INDIA और श्रीलंका। श्रीलंका CRICKET अगर राइज पे है तो हम क्यों नहीं चाहेंगे भाई वो अच्छा करे।
हम्म,
एशिया की दूसरी सबसे बड़ी टीम हुआ करती थी एक टाइम पे यार, वो एक टीम हुआ करती थी, दो हज़ार सात फाइनल वर्ल्ड कप का खेल लिया, ग्यारह का वर्ल्ड कप फाइनल खेला उन्होंने, चौदह T twenty world cup champion थे जब संगकारा, जयवर्धने, दिल, दिल, दिलशान, जयसूर्या, सबसे पहले थरंगा, क्या टीम हुआ करती थी श्रीलंका की, एक लेगेसी था इन्होंने भी बनाई थी।
थरंगा, वास, मलिंगा,
96 में जब वर्ल्ड कप जीता था किसी को एक्सपेक्टेड नहीं था कि श्रीलंका वर्ल्ड कप जीतेगा। और उसके बाद से इनकी CRICKET ग्रो करना शुरू कर गए। फिर अचानक से चार पाँच सालों से बहुत ही नीचे चले गए थे। अब जाके धीरे धीरे ग्रो करना शुरू कर रहे हैं जहां पर इंग्लैंड को हरा रहे हैं।
I think अच्छे हाथों में आई है ना अब टीम।
तो आप अगर मैं
एक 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 लग रहा है कोई क्रिकेटिंग ब्रेन है।
मैं अगर आपसे पूछूं आप नहीं चाहोगे इंडिया श्रीलंका फाइनल हो? दो एशियन सब कॉन्टिनेंट की टीम इंग्लैंड में खेले फाइनल।
बिल्कुल चाहूंगा, बिल्कुल चाहूंगा, बिल्कुल चाहूंगा इंडिया श्रीलंका, इंडिया श्रीलंका फाइनल हो और हमारी जीत सुनिश्चित हो, बिल्कुल चाहूंगा मैं।
देखो पाकिस्तान के बस की तो है ना आज के टाइम में, क्यों ना चाहूंगा।